हलो फरेंग नमस्कार आप सब कैसे हैं चलिए अगर आप सब अच्छे हैं तो हम भी काफी अच्छे हैं चलिए आप सबों को एक कहानी बताते हैं एक गाह में एक बुढ़ी और उसका एक बेटी रहते थे एक बार की बात है उसके उस बुढ़ी वेक्ती के घर में खाने पिने के लिए कुछ नहीं था तो उन्होंने अपने बेटी से गहा है बेटी ये चावल थोड़ा सा जो बचा हुआ है उसको अच्छात में सुखने के आए दो ओर खौबागा आएगा तुमसे भागा देने तो सब खा के खतम कर देगां तुसके बेटी बोले ठीक है मा हम ऐसे ही कर देते हैं है जो चावल भींग आ उसको हम घाठ देते हैं और देखेंगे देखते रहा देखते रहा कुछ देर के बाद में इसा हुआ कि एक सोने की कववा सोना के कववा वहाँ पर आ गया तो उन्होंने देखा कि यहाँ पर सकत काला कववा रहता है यहाँ कैसा कववा आ गया सोने का पूरा है सोना का कववा है पूरा यह कववा आप कौन हो कहां से आई हो ऐसा कववात हम कभी नहीं देखे हैं और आप मेरे सारा चावल खा गये हैं अब हम रात को क्या खाएंगे या सुनकर वह कववा बोला हे लड़की तुम दुख क्यों हो रही हो मुझे भूख लगा मैंने खा लिया आपका चावल चलिए मैं आपको कुछ देना चाहता हूं आप बताई आप मुझे जो चाहेंगे और हम आपको देंगे तो उस लड़की ने बोली हमें तो कुछ ने चाहिए मुझे बस साम का ठीक है साम को भोजन चाहिए तो हम तो अभी नहीं दे सकते हैं नहीं कि सुबा में सुरज उगने से पहले गाउं से बाहर एक पीपल का पेर है वहाँ पर आजाना हम आपको दे देंगे सब कुछ यह बात सुनकर यह लड़की आश्चर चकित में पढ़ गया आश्चर में पढ़ गया कि वाके में यह कवा क्या बोल रही है सोने का कवा वह लड़की बोली ठीक है मैं सुबा आ जाओंगा जब साम हुआ तो उन्होंने बिन खाये पिये उन लड़की ने सोई रात भर उन लड़की भुख के मारी तड़ब तड़ब के सोई और उसकी मा भी चार बजे उन्होंने उठ गई और उस पेड के पास गए जो गाउं से बाहर पीपल का पेड था उसके पास गए बच्ची ने बोली है सोने के कवा मैं आ गया हूँ आप कहा है मुझे आप दर्सन दिजिए कोवा यह बात सुनकर तुरण अपने गोसले सी बाहर आती है और बोलती है बच्ची तुम आ गई हो चलिए मैं आपके लिए सिढ़ी भेशता हूँ आप कौन सा सिढ़ी पसंद करोगे सोना का सिढ़ी उतार दू या फिर चांदी का सिढ़ी उतार दू या फिर तामबा का स उतार दो तुस लड़की ने सोचने लगा मेरा इतना आवकात नहीं कि हम सोना और चांदी के सीड़ी में चड़ों और उन लड़की ने जवाब दिया जी नहीं मुझे सोना ना चांदी चाहिए मुझे सिल्वर का सीड़ी नीचे कर दिये मैं उसी से उपर आ जाँगा तुन् कववा ने उन्हें सोना का सीड़ी नीचे उतार दिया तुस बच्ची फिर उस सीड़ी के माधियम से पेन पर चड़ी उसके बाद कववा ने बोला उस बच्ची से लड़की से के बच्ची तुम रात में खाना नहीं खाए हो आओ चलो खाना खालो उसके बाद आपको यहा का थाली में चांदी का थाली में या फिर तांबा के थाली में लड़की ने फिर वही जवाब दिया ना ही मुझे सोने का थाली चाहिए ना ही मुझे चांदी का थाली बस मुझे तांबा का थाली में खाना परोस्ट जी मैं उसे में खा लूँगा कववा बोला ठीक है मैं खा उस लड़की से बोला ए बच्चे आप खाना खा लिये हैं तो चलिए आप मेरे साथ अंदर चलिए तो उस बच्ची ने उसके साथ कवे के साथ सुने के कवे के साथ अंदर चला गया उसके बाद उस बच्ची के सामने तीन पेटी रख दिया और बोला उस बच्ची से आप कौ ज्यादा बाड़ा पेटी नहीं उठा सकते हैं क्योंकि हम जितना का नुकसान गया है उतना ही का मैं उठाऊंगा उस लड़की ने छोटा पेटी को उठाया और वापस घार आये घार आने के बाद उन्होंने घर में आकर अपने बुड़ी मा के साथ वो बक्सा को खोला उस प वो दोनों खोसी से रहने लगें उसी गाह में एक लालची आउरत थी उन्होंने देखा कि वो गरीब वेक्ति इतना अमीर कैसी हो गया उन्होंने देखा सुना समझा और उसके बाद उन्होंने भी वही प्रक्रिया दूराया उन्होंने भी अपने बेटी से बोली कि बेटी इस चावल को धूप में सुखने के लिए दे दो सुखने के लिए दे दिया उसकी बेटी नून हो उसके बाद देखा कि वहाँ पर भी वह कववा आया सोने का कववा सोने के कववा से भी उन्होंने मदद मागे कि आपने मेरे चावल खा गए हैं मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है अब हम रात को क्या खाएंगे यह सुनकर वह कहुआ भी सुसने लगा और बोला ठीक है आपको ऐसा बात है खाने के लिए दिकत है तो हम आपका भुखतान भी नहीं कर सकते नेकिल आप सुबा चार बज़े सुरज उगने से पहले गाउं से बाहर एक पीपल का पेंड़े वहाँ पर आ जाना तो उन्हों ने बोला ठीक है उसके बाद कउओवा आया बाहर और बोला ठीक तुम आ चुके हो अंपके लिए शिरी भहजता हो कौन सा शिरी से ओपर आना पसंद करोगे सुना का सिरी हो चान्धी का सिरी या फिर तांबय का सिरी तो उन्होंने बोली मुझे सोने के सिरी चाहिए तो उन्होंने सोने के सिरी के जगह में उन्हें तांबे के सिरी भेज दिया उसके माधियम से सिरी के माधियम से उपर गया उसके बाद वो कवगा बोला ए लड़की आप तो आच चुके हैं ताब तो खाना पिना रात में नहीं खाए है तो चलिए कुछ खाना खा लेजिए उसके बाद ऐसे तुम कौन सा थाली में खाना पसंद करोगे सोने का थाली में या फिर तांबे का थाली में या फिर चांदी का थाली में वह लड़की लालची थी इसलिए उन्होंने बोली कि मुझे सोने के थाली में खाना देजिए कोवा अंदर गया और खाना सोने क्या क्या हूँ सिल्वर का थाली में खाना ला दे उन्होंने फिर उस लड़की ने खाना खाई उसके बाद उस लड़की से कवगा बोला चलिए आंदर आपको ले चलते हैं उन दोनों फिर आंदर गए उसके बाद उनके सामने तीन पेटी रख दियें उन लड़की ने देखा कि एक बड़ा पेटी है एक छोटा पेटी है उससे भी छोटा पेटी है और उन कवगा ने बोला कि आप कौन सा पेटी लेना पसंद करोगे इन तीरों में से तो लालची लड़की थी उन्होंने सबसे पहले बड़ा पेटी को उठा लिख मैं इस बहुत ही खुश थे उन दोनों लालची औरत मा और बेटी दुनों ने एक साथ अंदर घर में बहुत भीतर घर में जाके उस बेटी को खोला ताला लोग करके खोला ताके कोई इस बेटी के बारे में देखे न सुने न उन्हों ने बहुत ही चाव भाव से उस बेटी को खोला वहाँ पर इतना बिहानक काला नाग निकले इतना बड़ा नाग निकले इतना बिहानक साब निकला की हलो फरिंट्स आप इस कहानी से क्या सीखें क्या सीख मिला क्या सीख समझें आप मुझे कॉमेंट करके बतलाएं जैहिन जै भारत